Hello beautiful people, तो आज मैं फिर से लौट आई हूँ एक और ब्यूटीफुल सा व्लॉग आप सभी के लिए लेकर आ, आई हूँ। तो आज के व्लॉग में मैं आपको दिखाने वाली हूँ Mumbai जाके मैंने क्या क्या फूड आइटम्स ट्राई किए हैं। तो this is basically Mumbai food vlog. तो आइए आगे बढ़ते हैं। तो सबसे पहले मैं दिखाने जा रही हूँ आपको Britannia and Co which is a Parsi restaurant, और ये काफ़ी पुरानी सी पारसी रेस्टोरेंट है। आप इसका स्ट्रक्चर देख के भी आप ये समझ ही सकते हैं। तो ये ब्रिटिश एरा से ये एग्जिस्ट करता है और आज भी ये काफ़ी बेहतरीन और लाजवाब खाने के लिए प्रसिद्ध है। तो यहाँ पे आप देख ही सकते हैं जो सेटअप है काफ़ी ऑथेंटिक पारसी स्टाइल का सेटअप है। और ये रहा इनका मेन्यू। मेन्यू में भी काफ़ी वैरायटी है, आप देख ही सकते हैं, और प्राइस भी क्वाइट रीज़नेबल है। और टेस्ट के बारे में तो मैं आपको क्या बताऊं। और ये देखिए इनका वॉल ऑफ फेम है जहाँ पे इन्हें काफ़ी जगह से अवार्ड्स मिले हुए हैं और जिनके बारे में ये डिपिक्ट करता है, तो आप ज़रा गौर से देखिए। तो देखिए सबसे पहले हमने ऑर्डर किया है, ये है पलोंजीज क्रैनबेरी सोडा। ये काफ़ी टेस्टी है और ये क्रैनबेरी पंजेंट टेस्ट देता है विद the soda. ये रहा चिकन कटलेट जिसके ऊपर थोड़ी you know fries kind of thing है, एंड ये चिकन कटलेट भी बहुत ही बेहतरीन टेस्ट था एंड काफ़ी सॉलिड चिकन से बना था। और ये है फ़िश पात्रानी जो कि बेसिकली पॉम्फ्रेट फ़िश का है with some greens in it. ये काफ़ी टेस्टी था एंड ये पारसी फूड में काफ़ी बेहतरीन माना जाता है and this is a must try over here. ये है Bombay duck fry which is again a kind of a fish which is a boneless fish, but ये इतना टेस्टी था, मैं बेसिकली फर्स्ट टाइम खा रही थी ये। बेरी पुलाव के बारे में तो आपने काफ़ी बारी सुना होगा। When it comes to Parsi food you can not miss berry pulao. And lastly the caramel custard, wow, इसके बिना तो पूरा डिनर अधूरा था। इस जगह की एड्रेस मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, तो आप चेक कर सकते हैं। और एक ज़रूरी सूचना, यहाँ पे सिर्फ कैश चलता है, तो आप इस बात का खास ध्यान रखें। Moving on to Leopold Cafe and Bar. This cafe is located in the Colaba area and आप सभी को याद ही होगा Leopold Cafe, as this is associated with the two thousand eight Mumbai attacks. This was the first place that was attacked and आप अभी भी देख सकते हैं यहाँ पे कई कई जगहों पे बुलेट के निशान अभी भी मौजूद हैं। और क्योंकि इस जगह पे डिज़र्ट्स और कीमा पाव काफ़ी फेमस है, तो हमने सोचा हम वही ट्राई करेंगे। तो हमने ऑर्डर किया keema pav, cold coffee and desserts में brownie with vanilla ice cream and blueberry cheese cake. Mumbai जाके स्ट्रीट फूड नहीं ट्राई किया तो क्या किया? So we tried here aloo bhaji, dosa, mirchi bhaji, vada pav etcetera and they were so yum.
फिर हम Mumbai जाके पाव भाजी ना ट्राई करें, ये तो कभी हो ही नहीं सकता है। तो हम सीधे बादशाह में पाव भाजी ट्राई करने गए। Pav bhaji as usual was amazing, no comparison at all. And साथ में फालूदा भी खाया। Then ओए काके में पराठे की तो बात ही क्या थी। The restaurant was quite simple yet very decorative and काफ़ी नीट एंड टाइडी था। छोटी सी जगह थी बट काफ़ी खूबसूरत सी जगह थी। यहाँ पे हमने ट्राई किया तंदूरी पराठा, तंदूरी आलू पराठा रादर, और साथ ही में हमने यहाँ पे कुल्फ़ी भी ट्राई की। Everything was just so great and very friendly to the tummy. And last but not the least, on the last day, my sister-in-law did uh, made us try kepsa, which is again a Turkish dish, I believe. This had different kind of uh, kebab, chicken kebabs mixed in the rice, and it tastes almost like biryani, but uh, you know, thodi different thi, but almost like biryani, I would say.
और इसी के साथ मेरा Mumbai Foodvlog यहीं पे समाप्त होता है। आशा करती हूँ आज का व्लॉग आप सभी ने बहुत एंजॉय किया है। अगर एंजॉय किया है please do share your love with me and do show your love and wishing you all a very happy new year in advance. Take care of your health and I will see you in the new year with new vlogs. Take care, bye bye.